सब इस्टिएंट्स को मेरा नमस्कार मैं हूँ नमीन सौनी आप देखें नमीन सौनी सर केमिस्टी क्लासेज तो कल तक हमने सॉलिड इस्टेट जो यूनिट है वह स्टार्ट करी थी जिसमें मैंने आपको पार्ट फैस्ट और पार्ट सेकंड जो है वह मैंने करवा दिया था लाश्ट जो टोपिक था उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जो क्रिश्टल एक तो आपको बताया था आज हम चर्चा करेंगे जिसमें एक तो था इस टेक्चर ऑफ डाइमंड और एक है इस टेक्चर ऑफ ग्रेफाइट तो यहां पर हम जो आज पढ़ने जा रहे हैं उसके उसके अब होई यहां पर हैं हीरे की सरंचना हीरे की सरंचना स्ट्रेक्चर ऑफ डाइमंड एक्जाम में बहुत बार आता है और 11 कलास में भी है 12 में भी है और 10 में भी है तो यह बहुत इस टेक्सर बिल्कुल सिंपल सी है तिनों ग्लासों में लगबक सेम सी हैं तो इसमें मैन मैन बाते क्या होती है वो बिल्कुल से त्यान से देखना हीरे की सरंचरा में मैन मैन बाते क्या होती है तो सबसे पहली बात इसमें क्या होता है कि कार्बन जो होता दौरा जुड़ा रहता एक कार्बन दूसरे कार्बन के साथ में दूसरी जो बात इसमें यह है कि एक कार्बन जो होता है वो दूसरे कार्बन के साथ में जब जुड़ा रहेगा तो यह अधर कर्वन के साथ जुड़ा रहेगा यह कार्वन कार्वन के साथ जुड़ा रहता है जुचर यहां से जुड़ा हुआ रहता है इसके बाद में इसके अंदर बात आती है नम्बर 3 कि 1 Carbon अने 4 Carbon के साथ जुड़ाओ आया तो इसी हीlt SP3 होता है निजया है नम्बर 4 जो बात आती है आती है तो हीरा जो है उसके अंदर है वो पाई जाती है अगली जो बात होती है वह आती है इसके अंदर कंड़क्टिवेटी कंड़क्टिवेटी कि यह कंड़ेक्टर है या नॉन कंड़ेक्टर है कि इसके अब आप देख रहे हैं कि दौब स्थयों वह वा तो इसमें वी चलोद के साफने में पाइगा इसका यह पर करेगा इसमें चालक नहीं आएगी तसों है वह थे हैं कि अन्पड इलेक्ट्रॉन जो है या अपने अन्पड बॉल सकते हैं एन्पड इलेक्ट्रॉन जो है अन्पड इलेक्ट्रॉन्स एक ट्र्फ्र जुह है वह अप सेंट हैं उन्पेडン देखे यह नहीं ही इसलिए क्या हो गया यह विदूत का क्या हो सकता है कुछ आलक हो सकता है एक ट्रहे विवार का रहा- गार्ण कंड़क्टीविटी से मैं शो नहीं होगी ज़सी इसनेلف से अंदर क्या आएगा कि एक कार्बन ने कार्बन के साथ में किस प्रकार से जुड़ा रहेगा तो इसमें आप देखेंगे इसकी स्टेक्चर किस प्रकार से आएगी इसकी स्टेक्चर में क्या होता है जैसे इस प्रकार से यह कि आपको एक्जागोनल श्टेक्षर दिखाया देरी है सटकौन यह वले इसके अंदर क्या होता है कि इसके नीचे की साइड में आप ऐसा ही और बना सकते हैं इस प्रकार से इस प्रकार से नीचे के साइड में बना दिया और फिर इधर के साइड में भी आप ऐसा ही बना सकते हैं इस प्रकार से तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अभी एक कारबना ने तीन से जुड़ावा दिखाए दे रहा है आपको लेकिन यह फ्रंट की स्टेक्चर है अभी मैंने आपको पता है कि टेटर हैडल जो इसके अंदर पाई जाते है तो इसकी स्टेक्चर है थोड़े सी डिफ्रेंट दिखाए देगी जैसे कि यह तीन के साथ जुड़ावाए तो यह एक इधर भी जुड़ सकता है यह इधर जुड़ावाए इधर भी जुड़ावा क्योंकि आपको पता है कि हीरा जो होता है वो किस प्रकार की स्टेक्चर लिए है तो आपको पता है तो यह इसकी बेक साथ की स्टेक्चर हो गई इसी प्रकार यहां पर यह देखा जाई तो यह इस प्रकार की स्टेक्चर आगई यहां से और यह वाला जो इसके साथ जुड जाएंगे कि इस प्रकार से का तो देखरेंगि 133 और यह और इसकाब फॉर तो अभी इसमें से देख रहे हैं कि ट pend हैक्ड्र सिय और फोर यह वो आई क्ётा घूक्डर गे संदर चो कि इसकांगे अब यहां पर अगली बात जो आती है वह आती है कि एक कार्बन जो होता है वारने दूसरे कार्बन के साथ में कितनी दूरी से जुड़ा रहता है कितनी दूरी पर है तो यह इसमें आ गया कार्बन कार्बन की बीच की दूरी कितनी है तो यह अगला पॉइंट हम यह भी देख की दूरी है वहाँ पर है by क्यए सके नदर क्यPh इसके बात मिं क्या होता है इसके कुछ है यूज जाते हैं जैसे यह आ दो उजेज में आ गया कि इसका सबसे पहली बार है जो बनाने में किया जाता है गैने बनाने में इसका उप्योग करते हैं ठीक है यह तो आपको सब को पता है इसके लावा जो काच होता है उसको काच को काटने में इसका उप्योग किया जाता है जो काच होता है उसको काच को काटने में इसका उप्योग किया जाता है काच को काटने में करते है इसके लावा जो drill machine उसकी bit बनाने में इसका प्योंग किया जाता है इसके लावा जो grinder होता है grinder उस यह grinder होता है इस grinder के ऊपर जो आप अत्ता देखते हो तो इसके ऊपर यहाँ पर एक layer होती है वो layer द्रेदर कम हो जाते है तो grinder चलना बंद हो जाता है तो यह layer जो है यह क्या होती है कि बनी में होती तो यह grinder कि यहँंडार की जो परत होती है वह इसका चूरा होता है उसका चूरे को इस प्रे डालकर और यह इसके कटी है जो ग्रेंडर से आसाने से कट सकती हैं तो यह आते हैं इसके को से यूजेज तो यह पूरी-पूरी जो हीरा है उसकी स्टेक्चर है के अंदर इसी इस प्रकार से आपको एक्जाम में बताना होता है